नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. मैं हूं आपके साथ विशाल मिश्रा। बोल पब्लिक बोल में आपका स्वागत है। इस वक्त हम नोएडा में हैं और जनता की राय जानेंगे और बात करेंगे यूपी की कानून व्यवस्था में क्या बदलाव होगा और क्या सांप्रदायिकता इस बार घटी है या बढ़ी है, इसको लेकर के बात करेंगे। और पब्लिक क्या इस बार योगी आदित्यनाथ को किस मुद्दे पर वोट की है और दोबारा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बनने जा रहे हैं, क्या जनता की वो तमाम अपेक्षाएं आकांक्षाएं पूरी हो पाएंगी, यही आज हम जमीनी हकीकत दिखाएंगे आपको। सर, क्या नाम है आपका?
यशपाल सजवान।
क्या लग रहा है सर, इस बार यूपी में कानून व्यवस्था कैसी रहेगी?
बहुत अच्छी है जी, और भी अच्छी रहेगी।
क्या कुछ कानून व्यवस्था में कुछ बदलाव देखा जा रहा है?
हाँ हाँ बिल्कुल देखा जा रहा है जी, आराम से लोग बैठ रहे हैं, उसमें खा रहे हैं, पी रहे हैं, बस सब तरह का इंजॉयमेंट है। कोई बात
सांप्रदायिकता को लेकर के आप क्या कहेंगे? यूपी में सांप्रदायिकता बढ़ी है या नहीं बढ़ी है?
नहीं, सब खुश हैं। नहीं घटी है, बड़ी कहाँ से है, सब खा पी रहे हैं, एक ही एक ही ठेले में खाना खा रहे हैं।
क्या नाम है सर आपका?
सुरेंद्र सिंह रावत।
क्या कहना चाहेंगे सर, आपने वोट क्यों दिया योगी को?
वोट हमने इसलिए दिया है कि ये कानून व्यवस्था सुधारे और बढ़िया काम कर रहा है, अच्छा कर रहा है, बस।
यूपी में कानून व्यवस्था ठीक है?
बिल्कुल बढ़िया है सर, कानून व्यवस्था बहुत बढ़िया है। फर्स्ट क्लास।
सांप्रदा सांप्रदायिकता को लेकर के क्या कहेंगे, सांप्रदायिकता बढ़ी है या घटी है?
सांप्रदायिक का बढ़िया है, ठीक है, जो भी है।
बढ़ी है।
हाँ, जो भी है बढ़िया है।
यूपी में कानून व्यवस्था में कितना बदलाव हुआ है, इसी को लेकर के हमारे साथ हैं। क्या नाम है सर आपका?
लोकेश कुमार।
लोकेश कुमार जी, क्या लग रहा है आपको कि यूपी में कानून व्यवस्था में कितना बदलाव हुआ है और योगी दोबारा मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं, 21 तारीख को शपथ लेंगे, तो क्या उम्मीदें हैं आप लोगों
देखो वो शपथ तो लेंगे ही, पर जो पिछले सब पाँच साल से जो उन्होंने किया है वो ज़्यादा मुख्य नहीं रहा है। बट दो फील्ड ऐसे हैं जिसमें ज़्यादा उन्होंने कुछ किया नहीं, जैसे बेरोज़गारी और ये क्या बोलते हैं, बेरोज़गारी में और शिक्षा में बहुत कम बहुत कम प्रोग्रेस हुआ है।
को? जी, शिक्षा,
क्योंकि बेरोज़गारी को लेकर ना मेरे गांव की तरफ बहुत माहौल बिगड़ा हुआ है। इसको लेकर ना तो मैं खुद तीन साल से मैं खुद तीन साल से परेशान हूँ इस बात पे कि मैं तीन साल गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी किया और फिर पेपर दो साल में, तीन साल में, बताओ कब तक बच्चा रहेगा, कब तक एजुकेशन टाइम में रहेगा। मेरी उम्र ट्वेंटी सिक्स एज है मेरी, तो कब तक प्रोग्रेस नहीं कर कर पाएगा बच्चा। तो बेरोज़गारी पर बहुत कम ध्यान रहा है।
कानून व्यवस्था को लेकर के आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि कानून व्यवस्था में जिस तरीके से पाँच साल योगी राज थी और पाँच सालों में जिस तरीके से कानून व्यवस्था सुधरी, उसको लेकर के क्या कहेंगे? इस बार क्या कानून व्यवस्था में कुछ बदलाव देखा जाएगा?
हाँ देखो, कानून व्यवस्था में तो बदलाव हुआ है, पिछले पाँच सालों में भी बदलाव हुआ है। कानून व्यवस्था में बहुत बदलाव हुआ, लेकिन दो ही ऐसे फील्ड है। वैसे तो कानून व्यवस्था जैसे बदमाशी होती थी पहले, वो बदमाशियाँ कम हो गई हैं। आज आज के टाइम में ना रात को ना बॉयज़ क्या लड़कियाँ भी बाहर निकल सकती हैं, वो बदमाशियाँ नहीं हैं अब, क्योंकि हर एक तरफ जैसे ये सोसाइटी की तरफ जैसे चोरियाँ होती थी, वैसे वो बहुत कम हो गई हैं। मतलब ये है।
और सांप्रदायिकता को लेकर के आप क्या कहेंगे? क्योंकि सांप्रदायिकता क्या लग रहा है आपको कि बढ़ी है या कम हुई है?
सांप्रदायिक तो कम हुई है। जैसे मोदी जी ने जो लव जिहाद का वो चलाया था, लव जिहाद चलाया था, तब तब भी बहुत कम हुई थी। और मुझे लगता है इस बार भी मैंने सुना है कि लव जिहाद पे बहुत पाँच साल का कानून, पाँच साल की सज़ा बताई जा रही है कि लव जिहाद जो करेगा उसके पाँच साल की सज़ा होगी।
और क्या आप लोगों को उम्मीद है कि योगी जी फिर मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं, तो क्या युवाओं के लिए कुछ क्या व्यवस्थाएं होंगी सरकार में कि ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को रोज़गार दिया जाए? क्या लग रहा है आप लोगों को रोज़गार मिलेगा?
देखो, ये तो रही फ्यूचर की बात कि रोज़गार मिलेगा नहीं मिलेगा, बट योगी जी को इस बात पे बहुत गहराई से सोचना चाहिए, गहराई से सोचे, क्योंकि जैसे दिल्ली का प्रोग्रेस हुआ है केजरीवाल के उपलक्ष्य में, वैसे ही यूपी को बनाए वो। योगी से हम मेरा योगी से मेरा एक निवेदन है कि जैसे जैसे दिल्ली में सरकार चलाया है केजरीवाल जी ने, ऐसे ही यूपी के सरकार को लेकर, शासन को लेकर अच्छा कुछ करें।
अच्छा, क्या लग रहा है आपको कि योगी आदित्यनाथ को आपने वोट दिया, फिर से दोबारा आप लोगों ने सत्ता में लाया, क्या कैसे मुख्यमंत्री के रूप में आप देख रहे हैं योगी आदित्यनाथ?
योगी आदित्यनाथ बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं। मैं भी खुद सपोर्ट करता हूँ बीजेपी को, बिकॉज़ मोदी मोदी की तरफ से मैं भी बहुत सपोर्ट करता हूँ।
जी जी।
पर कुछ फील्ड ऐसे होते हैं कि सपोर्ट ही करना नहीं होता, अपने बारे में भी सोचना पड़ता है, फ्यूचर फ्यूचर होता है और फैमिली भी होती है। बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा हो रही है यूपी में, खासकर यूपी में बहुत ज़्यादा बेरोज़गारी है। क्योंकि मैं तो एक गांव डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर और गांव त्योर बुजुर्ग से हूँ। क्योंकि अब की बार मैं बता दूँ, मेरे यहाँ पे ना तकरीबन पंद्रह दिन में एट्टी फाइव डेथ हो चुकी थी। पंद्रह दिन में एट्टी फाइव डेथ हो चुकी बिकॉज वो बोलते हैं मच्छर काटने से डेंगू, डेंगू से सौ मौतें हो चुकी थी।
हम्म। अच्छा।
पंद्रह दिन में ऐसे अफरा तफरी हो गई थी, पता है मेरे स्पेशल एक गांव में ही, जिसमें
गांव गांव की व्यवस्था योगी के आने से क्या कितनी दुरुस्त लग रही है? क्या गांव में विकास पाँच सालों में योगी सरकार ने कर पाया है? क्योंकि आप गांव से बिलोंग करते हैं।
ज़मीनी हकीकत आप जानते हैं, क्या लग रहा है आपको?
ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं हुआ है हमारी तरफ, डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर में खासकर ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं हुआ है।
दोबारा आप लोगों को क्या उम्मीदें हैं कि इस बार योगी मुख्यमंत्री बन रहे हैं तो गांव में वो तमाम सुविधाएं मिल पाएंगी जो जिससे आप लोगों को लाभ मिल सके?
देखो, ये तो फ्यूचर की बात है कि वो सुविधाएं मिलेंगी या ना मिलेंगी, ये तो आने वाले टाइम बताएगा। पर मैं मैं ये कह सकता हूँ कि हाँ, कुछ ना कुछ सही होगा।
आप युवा हैं और सरकार से आप लोगों की क्या उम्मीदें हैं? क्या आप लोगों को लग रहा है इस बार की रोज़गार युवाओं को सरकार देगी?
देखिए हर एक सरकार में कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ होती हैं, कुछ थोड़ा सा बुराइयाँ भी होती हैं। और योगी आदित्यनाथ जी जी ने जो काम किया है वो काबिल तारीफ़ काम किया है। डेवलपमेंट को लेके देख लीजिए आप, या फिर सिक्योरिटी को लेके देख लीजिए। मैं यहाँ से अप डाउन करता हूँ, ग्रेटर नोएडा से आता हूँ मैं, और करीब अट्ठाईस किलोमीटर पड़ता है। तो पाँच साल पहले जब मैं आता था रोड में तो डर सा लगता था। आज की डेट में ऐसा हो गया है कि अगर मैं दस बजे भी जाता हूँ, मैं एक्चुअली ट्रैवल करता हूँ बाइक से, तो दस बजे भी जाता हूँ तो मुझे कोई डर नहीं लगता बिल्कुल भी।
आपको लग रहा है कि कानून व्यवस्था में बदलाव हुआ है, सुधार भी हुआ है। इस बार क्या आप लोगों की को उम्मीद है कि योगी सरकार रोजगार पर काम करेगी?
रोज़गार, हाँ, एक इनकी कमी रही है रोज़गार बिल्कुल भी। अगर आप देखेंगे इनका ग्राफ उठा लीजिए पाँच साल का, तो ऐसा है सच कुछ बड़ा काम नहीं किया रोज़गार के मामले में। तो युवाओं को उम्मीद है कि इस बार हो सकता है कि योगी जी कुछ करें। इस क्षेत्र में काम नहीं करेंगे तो हो सकता है अगली बार मुख्यमंत्री ना बन पाए।
और कुछ लोग हैं, उनसे भी जानेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम ऋषभ चौधरी है।
क्या कहेंगे आप, इस बार युवाओं के लिए क्या सरकार करेगी?
देखते हैं अभी युवाओं के लिए क्या करती है।
क्या लग रहा है आप लोगों को रोजगार मिलेगा इस बार?
रोज़गार तो दे रही है, कम दे रही है पर ना एज़ कंपेयर टू पहली सरकारें जो थी।
महंगाई को लेकर के कुछ कहेंगे?
महंगाई तो देखो बढ़ती जा रही है आजकल।
योगी आदित्यनाथ जी को जिताने का एक मेन कारण जो था, देखिए पहले की सरकार देख लीजिए आप, सांप्रदायिक दंगे कितने होते थे, ठीक है। आज की डेट में देख लीजिए आप, इनकी जब से इनकी सरकार आई है बहुत रेयर, एक लखनऊ में केस हुआ था, उसके बाद से मतलब जब उन्होंने पोस्टर वोस्टर लगा दिए चौराहे पे, उसके बाद कोई दंगा नहीं आया, बड़ा दंगा नहीं हुआ कोई भी इनकी सरकार में। तो कानून व्यवस्था एक बहुत स्ट्रांग पॉइंट इनका रहा है।
जी। और क्या लग रहा है कि इस बार यूपी में महंगाई को लेकर के जिस तरीके से जनता लगातार प्रदर्शन भी कर रही थी कि महंगाई बढ़ती जा रही है, बेरोजगार बच्चे भी लगातार प्रदर्शन कर रहे थे कि उनको रोजगार दिया जाए, इस बार आप लोगों को कुछ बदलाव दे, देखने को मिलेगा कि क्या कर रही है इस बार?
देखिए, महंगाई बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है, महंगाई इतना बड़ा मुद्दा नहीं है। महंगाई देखिए, महंगाई महंगाई के हिसाब से आदमी की आमदनी भी बढ़ती जा रही है, ये भी हमें सोचना चाहिए। प्रधानमंत्री जी किसानों के लिए देखिए दो हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये हर तिमाही में दे रहे हैं, तो उन सब में मैनेज हो जा रहा है। अब राशन देख लीजिए आप, फ्री का राशन है गरीबों के लिए, तो महंगाई मुझे नहीं लगता बहुत बड़ा मुद्दा है।
सरकारी नौकरियां सरकार नहीं निकाल रही हैं, इस पर क्या कुछ कहेंगे?
यही एक कमी है जो योगी सरकार की है या मोदी सरकार की आप कह लीजिए, सरकारी नौकरी पे बिल्कुल काम नहीं कर रहे हैं, इनको इसमें थोड़ा सोचना चाहिए, और नहीं युवा फिर देर नहीं लगेगी सरकार को गिराने में।
जी ठीक है, शुक्रिया आप सभी लोगों का बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ युवा जो कह रहे हैं कि योगी सरकार की सिर्फ एक ही नाकामी है कि उसने युवाओं पर काम नहीं किया, रोज़गार पर काम नहीं किया है और महंगाई बढ़ती गई है। बोल पब्लिक बोल प्रोग्राम में सिर्फ इतना ही। आगे भी आप हमारे साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए News World India.